हेलो फ्रेंट्स वैलकम टो चोत्री एकडमिन पिछली दोनों वीडियो मैंने आपको क्या करा है था ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटिज वेरिफाई कैसे की जाती है यह ड्राइव कैसे की जाती है वह मैंने पिछली वीडियो में आपको पता दिया था तो चलिए कुछ और common identities है जो कैसे verify की जाती है निकाली जाती है वह आज आपको पताऊंगा तो चलिए पिछली वीडियो मैंने आपको कौन सी कराए थी cos2x की क्या होता है cos2x मैंने sin2x 2 cos2-1 है और 1-2 sin2x अगर आपने वह नहीं सीखा है या नहीं देखा है तो इस वीडियो के cos2x किसके बरावल है 2 cos2x-1 के अब देखें इस अगर 1 को उधर ले जाए तो यह क्या बन गया 2 cos2x और यह क्या बन गया 1 plus cos2x यह minus इदर जाता है तो प्लस हो जाता है आपको पता होगा कि side change करते है तो जब दूसरे तरफ जाता है तो साइन है वह अगर प्लस है तो माइनस हो रहा तो माइनस है तो प्लस हो रहता है अब दोरों तरफ टू सी डिवाइड कर दीजिए तो यह से कटिक है तो सब्सक्राइब क्या क्या वन प्लस को स्टूट वेक्स यह भी एक हएंदेटिटी होती है अब चलिए एक और निकालते हैं अगर यह ले चलिए माल दिजिए कि cos 2x is equal to 1 minus 2 sin square x अब यहाँ पर यह इदर जाएगा और यह इदर आएगा तो 2 sin square x plus का हो गया तूकि यह पर minus का था और यह plus का है इदर आगे क्या हो जाएगा का minus का minus का cos है 2x अब 2 का दोनों तरह डिवाइड कर दीजिए वापिस 2 का डिवाइड कर दिया एकट गया तो sin square x का formula क्या आ गया 1 minus cos 2xy2 यह एक और आइडेंटी हमने drive कर लिया verify कर लिए कि किस तरीके से sin square x का आप क्या होता है वर वाइनस है कोज 2x है वाई 2 इसकी साहिता से आप drive कर सकते हैं क्योंकि आपकी memory आपको math के अंदर बहुत ज़्यादा याद रखना होगा लेकिन अगर आप भूल जाए तो इसे कैसे drive कर सकते हैं रिमेंबर कर सकते हैं यह उससी तरीके का ट्रिक है जो आप remember वापीस है कर सकते हैं शोट तरीके से जंदी से झाली है और और अई आपको बथाता हूं अब जो हूं इन्टी करें के वहां करेंगे प्रोडेक्ट है कि चलिए पिछली वीडियो में आपको दो रूल पता है थे अगर आपको याद हो तो कि साइन जो साइन है वो X प्लस माइनस Y इसका फॉर्मुला क्या पता है था इसका फॉर्मुला पिछली वीडियो में आपको पता है था इसकी साइथा से अमें प्रोडेक्ट ड्राइव करेंगे कैसे आपका किजिए sin x plus y sin x plus y और plus में sin x minus y का जोड़ कीजी अब क्या होगा, देखिए sin x plus y क्या होता है, sin x cos y plus cos x sin y अब यह सिर्फ इतने का formula हो गया, यह हो गया अब इसका लिखेंगे, plus में करके sin x minus y, sin x minus sin x cos y अब जो minus है तो minus minus cos x sin y, अब यह क्या होगा, देखिए यह इससे पूरा कट गया, तो क्या होगा 2 sin x cos y तो formula क्या बना हमारा अगर दोनों तरफ 2 sin x cos y is equal to sin x plus y और plus में sin x minus y अब यह दोनों तरफ अगर 2 से divide कर दें 2 से divide क्योंकि यह books में वैसे तो यह भी सी है 2 sin x cos y आप यहां से निकाल सकते हैं लेकिन books के हिसाब से अगर यह identity निकाल दें तो क्या होगा, यह 2 कट गया है, तो sin x cos y product identity क्या जाती है sin x plus y plus sin x minus y और 2 से बाग यह आपकी product identity derive हो गी, किस तरीके से आई? यह मैंने आपको पता दिया है कैसे गया, sin x plus y और sin x y का, जोड किया यह दोनों कट गये, यह दोनों जुड़ा, दो cut divide किया, दोनों साइड, और यह आपकी product identity आ गई, चलिए इसी से related एक और करते हैं, अब आपको cos का formula बताया था, जो आपको याद होगा जाए, चलिए cos वाले formula से और बताता हम कि product identity कैसे drive की जाती है आपका cos का formula क्या था, कि अगर cos x plus minus y हो तो क्या करते हैं, cos x cos y minus plus sin x sin y, sin x sin y, यह formula आपको मैंने पिछली वीडियो में drive करा दिया था, तो इसी की साइथा से हम एक और product identity verify करेंगे, चलिए, क्या करते हैं कि cos x plus y और cos plus में cos x minus y, अब आप इसका formula लिख लिए, क्या होता है, cos x plus y का cos x cos y और अगर plus दिया होए, तो क्या आता है, minus sin x sin y, अब plus में cos x cos y और minus दिया तो plus में क्या होए, sin x sin y, यह इससे कट हो गया, तो क्या आगया, 2 cos x cos y, अब 2 cos x cos y किसके क्या आगया, cos x plus y, plus cos x minus y, 2, यह हमारी एक और प्रोटेक्ट आइडेंटी, वेरिफाई, किस तरीके से आप एक्जाम के अंदर भूल जाएं, तो निकाल लें या वेरिफाई करें, तो इस तरीके से आप निकाले सकते हैं, चलिए, अब इसी से related है, जो next है, वो important है, क्योंकि इसके अंदर क्या आयता है, यहाँ पर, पलस हाया था, अगर यहीं पर minus दे दे, तो वह ज़्यदा changes इस formula में हो जाते हैं, चलिए, मैं बताता हूँ कि कितने changes होते हैं, माल लीजिए, अगर आपको formula drive करना है, यहीं कोस है, x plus y, minus में आप कर दीजिए, कोस है, x minus y, आप कर लीजिए, चलिए, अब क्या होगा, इसका formula दीजिए, कोस x, कोस y, पलस, पलस है तो minus आजएगा, sin x, sin y, अब क्या करना है, यह minus आगे है, तो minus का, minus आगे है, तो कोस x, कोस y, यहाँ पर यह minus होगा, अब क्या हैगा, पलस पलस फिर क्या हो जाएगा, minus में change हो जाएगा, तो क्या करेंगे, कोस sin x, sin y, यह इससे कट हो गया, तो क्या बनेगा, minus का, 2 sin x, sin y, तो अगर इसको इधर ले जाए, और इनको इधर ले जाए, तो क्या formula बने जाता है, 2 sin x, sin y, is equal to क्या होता है, cos x minus y, minus में cos x plus y, यह कैसे गया, तो क्योंकि, इनको भी दर ले ले जाए, तो यह plus का हो जाएगा, और यह minus का हो जाएगा, वस यही चीज मैंने आपको कहा था, कि next formula के अंदर, बहुत ज़्यादा difference आ जाएगा, अब दोनों दरफ 2 का डिवैड कर दीजिए, 2 का डिवैड किया, तो यह कट गया, तो sin x sin y का formula क्या जाएगा, जो product identity है, sin x sin y क्या होता है, cos है, x minus y, minus cos x plus y, by 2, यह हमारी product identity verify हो गए, यह बहुत important है, ध्यान से, देखेगा कि क्या किया, यह भी आपस में change हो गए, इस तरीके से, आप कोई भी product identity verify कर सकते हैं, तो thank you दोस्तो, अगर यह वीडियो पसंद है, तो इस चैनल को subscribe कर लीजिए, और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए, ताकि उन्हें भी verify करने में, यह आप exam के इंतर remember करने में, याद करने में असानी हो, thank you.